हेलो friends, कैसे हैं आप सब। सबसे पहले तो आप ये मिठाई देखिए, इतनी tasty बनी है। देख, देखने में ये जितनी सुंदर दिख रही है ना, खाने में भी ये उतनी ही स्वादिष्ट है और मुंह में जाते ही घुल जाएगी। इतनी सॉफ्ट स्पंजी बनी हुई है ये मिठाई और कोई खा करके बता भी नहीं पाएगा कि आपने इसे suji से बनाया हुआ है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम चाशनी तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने दो कप शक्कर डाला है और दो कप ही इसमें पानी डालेंगे। चाशनी में मैंने इलायची का पाउडर डाला है। आप यहाँ पर कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं अपने पसंद से, या फूड कलर भी डाल सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। पाँच मिनट तक इसे पका लीजिए और हल्का गाढ़ा सा चिपचिपा जैसे ही लगे ना हाथ में, उतना ही हमें पकाना है इसे। पाँच मिनट तक आप पकाइए, पाँच से सात मिनट, और ये हल्की सी चिपचिपी हो जाएगी चाशनी और गाढ़ी हो जाएगी। जैसा हम गुलाब जामुन के लिए बनाते हैं ना, बस वैसा ही चाशनी बनाना है हमें। इसमें कोई तार वार नहीं बनाना है। तो देखिए पाँच से सात मिनट हो गए हैं लगभग मुझे पकाते हुए इसे, और चाशनी हल्की गाढ़ी हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पर इसे बंद कर दूँगी और साइड में रख देते हैं। यहाँ पर मैंने एक katori suji लिया है। एक चम्मच उसमें देसी घी डाल दीजिए और इसे दो से तीन मिनट तक के लिए भून लेंगे। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, लो फ्लेम पर ही इसे भूनना है। बस इसका कच्चापन हल्का सा ख़त्म हो जाए, बस इतना ही भूनना है हमें। अब जिस कटोरी से मैंने suji लिया है उसी कटोरी से मैंने यहाँ पर दो, दो कटोरी दूध डाला। तो दो कटोरी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने ऊपर से और दूध डाला है बाद में। तो लगभग यहाँ पर मैंने ढाई कटोरी डाला है दूध। suji आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, बारीक या मोटी वाली, बस अच्छे से पकाना है इसे दूध डाल के। और एक सॉफ्ट डोसा हमें तैयार करना है। तो डो हमारा तैयार है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा होने देते हैं। तो लगभग दस मिनट के बाद ये अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसका मसल करके अच्छे से हमें डो तैयार करना है चिकना सा। तो ये suji है इसलिए हाथ में चिपकेगी, आप टेंशन नहीं लीजिए। हाथ में तेल लगा करके इसका ये ओवल शेप को मैं बना रही हूँ यहाँ पर। आप इसे राउंड शेप में भी बना सकते हैं रसगुल्ला के जैसे। तो हाथ में हल्का सा तेल लगाइए और ये देखिए बिल्कुल आसानी से बन जाते हैं। इसी तरह मैं सारी मिठाई तैयार कर लूँगी। और चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं।
तो मीडियम आंच पर मैंने तेल गरम किया है यहाँ और उसमें ये मिठाई एक एक करके डालते जाएंगे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं डालना है इसे। तो देखिए मैं इतने सारे तेल में डाल चुकी हूँ, अभी तक ये बिखरे भी नहीं है। अगर आपने डो बहुत ज़्यादा टाइट कर दिया ना तो भी ये बिख तो भी ये स्पंजी नहीं बनेंगे और अंदर तक इसके रस नहीं पहुँच पाएगा। तो डो हमें सॉफ्ट लगाना है और बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं तलना है। बस छोटी-छोटी जो बातें हैं उन्हीं का ध्यान रखिए और ये बहुत आसानी से बन जाती है। अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हम इसे तल लेंगे अलट पलट करके। देखिए कितना प्यारा सा कलर आया है इसमें। तो जैसे ही हम इसे तेल से निकालेंगे तुरंत ही इसे हम चाशनी में डालेंगे। चाशनी अगर ठंडी हो गई है तो आप वापस से गर्म कर लीजिए उसे और गर्म चाशनी में डालिए। तो देखिए मैंने एक बैच निकाल करके इसमें डाल दिया है और दूसरा बैच भी तल रहा है उधर। तो हल्का सा गुनगुना कर लिया था मैंने चाशनी। देखिए जैसे ही मैंने चाशनी में डाला है ये तुरंत ही फूलना स्टार्ट हो चुकी है। दूसरा वाला भी मैं तल करके उसमें डाल देती हूँ और लगभग दस मिनट के बाद में मैं आपको ये दिखाती हूँ। तो देखिए काट कर मैं दिखा रही हूँ आपको, ये बहुत ही सॉफ्ट बनी है और आप किसी को भी खिलाएंगे ना तो कोई भी बता नहीं पाएगा कि आपने इसे सूजी से बनाया है। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।